सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होगे, बढ़िया होगे। आप लोगों ने अच्छे से होली मना ली होगी और कुछ लोग शायद आज भी मना रहे होंगे। तो आज हम जानेंगे statistical programmer के बारे में कि इस जॉब के लिए Eligibility क्या होती है, सैलरीज क्या होती है, work life balance कैसा होता है एंड जो पोजीशंस होती है, जो Promotions होता है, उस उनका ड्यूरेशन क्या रहता है और क्या डेजिग्नेशन रहती है प्रमोट होने के बाद। तो दोस्तों पहले स्टार्ट करते हैं Eligibility से। दोस्तों तो जो प्रेफरेंस है वो कुछ इस तरह का है। सबसे पहले जो statistics से आते हैं उनको प्रेफरेंस दिया जाता है, फिर आप mathematics से आपने किया हो तो भी, एंड फिर अगर आप बी फार्म से हो, life science से हो या इस रिलेटेड किसी भी डोमेन से हो या इन the end C S से भी हो, एंड उसके बाद अदर डोमेन्स को भी, ओके, जितने भी रिमेनिंग डोमेन्स हो गए उन सभी को भी। And coming to interview process, तो interview process दोस्तों ऐसा होता है कि अगर आप अपने कॉलेज के लास्ट ईयर में हैं तो भी आप इसको सीख के interview के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड दो तरह की चीज़ें होती हैं, एक तो कैंपस interview, एक तो ऑफ कैंपस। तो दोस्तों दोनों वे में अगर आपने ये सॉफ्टवेयर पहले से सीखा होगा, क्योंकि ये जो सैस सॉफ्टवेयर है statistical programmer के लिए मोस्ट प्रोबेबली अभी जो सॉफ्टवेयर यूज़ किया जा रहा है वो है S A S, statistical analytic system. तो इस सॉफ्टवेयर को अगर आपने सीख रखा है, ठीक है, इसमें base, advance and clinical module होते हैं, अगर आपने ये तीनों सीख रखा है तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये आप कहीं से भी सीख सकते हो, बहुत सारे training इंस्टीट्यूट है, इसके लिए आप मुझे भी कनेक्ट कर सकते हो। मैं भी इस चीज़ की training देता हूँ because मैं इसी प्रोफाइल पे काम कर चुका हूँ। अब दोस्तों ये जान लेते हैं Eligibility के बाद कि ये Industry कौन सी है। तो दोस्तों ये जो statistical programmer है ये मोस्ट प्रोबेबली 90% ऑफ टाइम ये पोजीशन जो होती है clinical research Industry में होती है। Clinical research वो इंडस्ट्रीज़ हैं जो कि रिसर्च करती हैं, कोई भी नई बीमारी आती है, डिजीज़ आती है, तो उसके ऊपर जो रिसर्च होती है वो रिसर्च करती हैं ये clinical research कंपनी। कुछ एग्जांपल दूँ तो नोवार्टिस, GSK, Pfizer, IQVIA, Labcorp, ऐसे बहुत सारी कंपनी है जो शायद आपने सुनी हो या नहीं भी सुनी हो, बट कहीं ना कहीं आप इनके products day to day life में यूज़ करते ही होंगे, या तो आपने इनकी कोई ना कोई ड्रग यूज़ की ही होगी। तो ये Industry हो गई दोस्तों। एंड work life balance की बात करें तो work life balance दोस्तों बोला जाए तो ओवरऑल बैलेंस रहता है, लेकिन एक चीज़ होती है जब आप एज अ फ्रेशर जाते हो ना तो आपको थोड़ा अनबैलेंस फील हो सकता है। वाई? Because आप उस इन्वायरमेंट में नए होते हो, ठीक है, तो आपको आइडिया नहीं होता कि फ़्लो कैसा है और वर्क जो होता है जब आप काम करते हो ना, तो जब फर्स्ट टाइम कोई भी काम करते हो ना तो आप थोड़ा ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हो कंपेयर टू जब जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होता जाता है तो आपको जो टाइम होता है ना उस टास्क में कम होता जाता है। तो समझो कि आप एज अ फ्रेशर काम कर रहे हो तो मे बी सेम चीज़ के लिए आपको पाँच घंटे लग सकते हैं, ठीक है, एंड छः महीने या एक साल का एक्सपीरियंस होने के बाद सेम टास्क आप शायद एक घंटे में कर रहे होगे, तो वो थोड़ा सा फ्लक्चुएशन रहता है। बाकी मुझे working environment to be true अच्छा लगा। हाँ, कभी कभार जब डिलीवरेबल होता है, सबमिशन है, तब शायद आपको वर्किंग आवर थोड़े से स्ट्रेच करने पड़ सकते हैं। बट दोस्तों इतना तो किसी भी आप Industry में काम करोगे तो इतना फ्लक्चुएशन रहता ही है। कमिंग टू पोजीशंस, तो अगर आप Statistical programmer रोल के लिए अगर आप सेलेक्ट होते हो या Industry में इंटरेस्ट इंटरेस्टेड हो काम करने के लिए, तो जो इसकी पोजीशन होती है तो पहले तो होती है training, okay, statistical programmer training, उसके बाद होता है Statistical programmer वन, ठीक है। और training के बाद आप वन कब बनते हो, तो training समझो आपका जो training पीरियड होता है ना सिक्स मंथ्स का मोस्ट प्रॉब्ली, उसके बाद आपको वन का पोजीशन दे दिया जाता है। अगेन ये कंपनी टू कंपनी वेराई करता है, बट मैं एक रेंज बता रहा हूँ जिससे आपको थोड़ा बहुत ओवरऑल आइडिया आ जाएगा। तो सिक्स मंथ्स बाद समझो कि आपको वन का पोजीशन दे दिया जाएगा। फिर अगेन उसके बाद वन की पोजीशन पे आप वन एंड हाफ और टू ईयर काम कर सकते हो, डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी। उसके बाद वन एंड हाफ और टू ईयर काम करने के बाद आपकी पोजीशन हो जाएगी Statistical programmer टू। अगेन उसके बाद वन, वन एंड हाफ या टू ईयर काम करने के बाद आपकी पोजीशन हो जाएगी टू के बाद सीनियर Statistical programmer. तो पहले होता है जूनियर, ओके, एंड फिर होता है वन, फिर होता है टू, एंड टू के बाद सीधा होता है सीनियर Statistical programmer. तो सीनियर Statistical programmer बनते बनते आपको अराउंड लग सकते हैं फाइव टू सिक्स ईयर्स। ये ऑन एन एवरेज है, अगेन ये वेराई कर सकता है थोड़ा। सीनियर के बाद आप लीड बनते हो, उसके बाद आप प्रिंसिपल बनते हो, फिर उसके बाद एसोसिएट मैनेजर, उसके बाद मैनेजर, उसके बाद सीनियर मैनेजर, उसके बाद एसोसिएट डायरेक्टर, उसके बाद डायरेक्टर, उसके बाद सीनियर डायरेक्टर, एंड ऐसे करके पोजीशंस आगे जाके मूव ऑन होती रहती हैं। तो डायरेक्टर बनने का साइकिल अगर बताऊं, उसको आपको लग सकता है अराउंड फिफ्टीन ईयर्स समथिंग, ठीक है। एंड डिपेंड करता है आपके वर्क नेचर पे भी। मैनेजर, डायरेक्टर, देखो इन companies में क्या होता है, आपके वर्क के ऊपर बहुत इफेक्ट होता है, मतलब आपके वर्क के ऊपर बहुत डिपेंडेंसी रहती है। अगर आपका काम अच्छा हुआ तो ये पोजीशंस आपको ईजिली मिल जाती है, बट अगेन आपके काम से ही नहीं, आपको उस तरह का हैंडलिंग कैपेसिटी भी होना चाहिए। You should able to handle that much of task, sometimes pressure as well and people as well. The most important thing is the people management. आपको मैनेज करना आना चाहिए टास्क, पीपल, एंड आप चीज़ों को एलोकेट करके आराम से you can move on the things. तो अगर ये कैपेबिलिटीज़ अगर आप जल्दी शो करते हो तो अगेन ये Designations कोई बड़ी बात नहीं है।
एंड कमिंग टू सैलरीज, तो अगर आप एज अ फ्रेशर जाते हो तो अभी जो रेंजेस चल रहे हैं मोस्ट प्रॉब्ली स्टैंडर्ड वे में ये है फोर टू सेवन मान के चलो ऑन एन एवरेज। कहीं कहीं ये शायद कम भी मिलते हैं, थ्री भी मिलते हैं, और कहीं कहीं ये फॉर फ्रेशर टेन एल पी ए भी मिलता है, ठीक है, एज अ statistical programmer. मैं आपको लास्ट इस ईयर का ही मैं रिकॉर्ड बताता हूँ। मुझे किसी स्टूडेंट का कॉल आया, उन्होंने बताया कि उनको एज अ टेन एल पी ए का पैकेज मिला है एंड किसी को थ्री एल पी ए मिलता है। But guys it's all about the experience. Sometimes अगर आपको टेन एल पी ए मिला या थ्री एल पी ए मिला, अगर आप अच्छा काम कर रहे हो तो इन द एंड अगर आपको अच्छा नॉलेज है तो you will get the salary, चाहे वो एक्स वाई जेड कोई भी कंपनी हो। If you are doing that much of work तो आपको salary अच्छी मिलेगी। तो आप स्टार्टिंग में salary के पीछे थोड़ा भी रन मत करो, नॉलेज के पीछे वो करो। तो ये हुई स्टार्टिंग की salary. अगेन आपको चार पाँच साल का एक्सपीरियंस हो जाता है तो you can, I am talking about five years of experience, तो पाँच ईयर के एक्सपीरियंस में you can assume up to fifteen to twenty, ठीक है। अगर आपको पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो पंद्रह से बीस lakh you can assume. And fresher के बारे में मैंने बता ही दिया, और बाकी की चीज़ें आप ऑन एन एवरेज निकाल सकते हो कैसा है। कमिंग टू लर्निंग, मतलब आप अगर आप सीखना चाहते हो तो कहाँ से सीख सकते हो? तो दोस्तों बहुत सारी training इंस्टीट्यूट है, अगर आप ऑनलाइन चेक करोगे तो। एंड uh, मेरा ये मानना है कि प्रोसेस पे ध्यान देना। बहुत सारे मैंने स्टूडेंट्स ऐसे देखे कि they run behind the institute. आप लोग ऐसे इंस्टीट्यूट के पीछे रन करते हो जो कि आपको ऐसा लगता है कि वो प्लेसमेंट करा दे आपका, आ, आपका प्लेसमेंट वो करा दें और आप वो सोच के ऐसे इंस्टीट्यूट में जाते हो। पर दोस्तों आ, ये सोच मेरा मानना है कि थोड़ा सा ये अनकंफर्टेबल चीज़ है आपके लिए भी और वो इंस्टीट्यूट के लिए भी। आप किसी से प्रॉमिस ले रहे हो कि आप मेरा प्लेसमेंट करा दो, और ये एक बहुत ही डिफ़िकल्ट चीज़ है आज के टाइम में। डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है, बट आप अपने जो मेन मोटिव है ना उससे थोड़ा सा साइड वे हो जाते हो, साइड पाथ हो जाते हो। मेन मोटिव क्या है आपका? लर्निंग। लर्निंग यानी ये जो सॉफ्टवेयर है एस ए एस, उसमें जो बेस, एडवांस एंड क्लिनिकल सीखना होता है। अगर आपको क्लिनिकल Industry में जाना, मैं स्पेसिफिकली आज ये वीडियो क्लिनिकल Industry के बारे में बता रहा हूँ बिकॉज ये बहुत इंडस्ट्रीज़ में और भी यूज़ होता है, बैंकिंग, इंश्योरेंस में भी। तो आपको जो बेस, एडवांस और क्लिनिकल सीखना होता है, आपका फोकस होना चाहिए कि मैं इस तरह से सीखूँ या मेरा नॉलेज इस लेवल का रहे, ओके, कि मैं कहीं पे भी इंटरव्यू क्रैक कर सकूँ। एंड दोस्तों एक बात कहूँ तो जो टॉप फोर्टी परसेंट होते हैं या टॉप थर्टी परसेंट होते हैं किसी भी डोमेन में, चाहे आप फ्रेशर हो या कुछ भी हो, तो उनको दिक्कतों का सामना कम करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि आपने नॉलेज अच्छे से एक्वायर की है। और आप प्रोसेस पे ध्यान दो, पहले तो अच्छे से सीखो सॉफ्टवेयर को, फिर क्लिनिकल में अच्छे से अंडरस्टैंडिंग करो कैसे वो डॉक्यूमेंट्स एडम, एस डी एम ये यूज़ किए जा रहे हैं, ठीक है। फिर इस प्रोसेस को जानो कि अप्लाई करने का प्रोसेस कैसा है, ओके, इंटरव्यू का प्रोसेस कैसा है, आ, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक फ्रेशर से क्या उम्मीदें होती हैं, इन चीज़ों पे फोकस करो इंस्टेड ऑफ फोकसिंग कि वो इंस्टीट्यूट या वो पर्टिकुलर बंदा या बंदी जिससे भी आप सीख रहे हो वो आपका प्लेसमेंट करा दे। ये एक पॉइंट है। तो आप सीख कहीं से भी सकते हो, बट आपका माइंडसेट इस लेवल का होना चाहिए कि आपको सीखने पे और प्रोसेस पे फोकस करना है, जर्नी पे फोकस करना है इंस्टेड ऑफ डायरेक्टली रिजल्ट पे। ठीक है, रिजल्ट पे फोकस करोगे तो जर्नी आपकी थोड़ी सी अनकंफर्टेबल हो सकती है, आप सीधा रिजल्ट पे ही रन करोगे। ये एक पॉइंट है। और सीखने के लिए ये पॉइंट कंसिडर करके कहीं से भी सीख सकते हो। You can even connect to me as well, मैं भी इस चीज़ के लिए training देता हूँ। Training की बात हो गई, अब इसकी लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी और uh, बात कर लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में इस चीज़ का या पोजीशन का कितना वैल्यू है। तो दोस्तों this is, ये जो पोजीशन है ये clinical research कंपनी में यूज़ होता है। फार्मास्यूटिकल Industry हो गई, ठीक है। तो आप जानते हो कि ड्रग मार्केट इंडिया में या अराउंड द ग्लोब कैसा है। Okay, it's a very big market. और चाहे रिसेशन चल रहा हो या कुछ भी चल रहा हो मार्केट में, ड्रग मार्केट और ये जो मार्केट है, ये फार्मास्यूटिकल Industry, ये कभी रुकने नहीं वाली है, ये हर समय बढ़ेगी ही। और जब तक इस दुनिया में इंसान है, ओके, तब तक ये मेडिसिन्स भी रहने वाली है। इंसान या एनिमल्स जो भी हैं, राइट, हम सभी लोग साथ में पृथ्वी पे रहते हैं, हम सबको कहीं ना कहीं एक स्टेज पे किसी ना किसी मेडिसिन्स की ज़रूरत पड़ती है। इन बात से आपको पता लग गया होगा कि ये फार्मास्यूटिकल Industry या clinical research Industry कैसे होती है। तो उनके पास एक अच्छा खासा रेवेन्यू होता है, ठीक है, एंड uh, अच्छी खासी स्टेबिलिटी भी होती है। जैसे कि मैंने नोटिस किया कि पेंडेमिक के टाइम पे काफ़ी IT companies ने डाउनफॉल हैविली आया, ओके, कट ऑफ किए, बट clinical research Industry में जो ये फार्मास्यूटिकल Industry थी, इनमें बहुत ही कंपेरेटिवली अदर Industries से जो फॉल है ना, बहुत ना के बराबर आया था। इवन दो मैंने देखा कि काफ़ी कंपनीज ने प्रमोशन भी दिए थे पेंडेमिक के टाइम पे, बिकॉज सी गाइस, पेंडेमिक के टाइम पे सारी चीज़ें रुक रही थी, बट जो मेडिकल Industry थी, फार्मास्यूटिकल Industry थी, वो कहीं ना कहीं स्टेबल होके वापस अपने लाइक एक मूव ऑन हो रही थी, एक फास्ट फास्ट फेज पे मूव ऑन होना शुरू हो गई थी, और बाकी Industry को काफ़ी टाइम लग रहा था। तो अगेन मैं अकेले इसी Industry की बात नहीं कर रहा, बाकी बाकी और भी इंडस्ट्रीज़ हैं, बट अभी आज हम फार्मास्यूटिकल और क्लिनिकल का डिस्कशन कर रहे हैं क्योंकि Statistical programmer पोजीशन है, तो मैं सोचा थोड़ा डिटेल में बताऊं। एंड इस चीज़ के लिए कोई भी एलिजिबल है, चाहे आप सी एस से हो, statistics से हो, बी फार्म से हो, life science से हो, इवन अदर फील्ड से भी हो, ठीक है, लास्ट में आप मैकेनिकल सिविल से हो, बट आपका नॉलेज उस लेवल का होना चाहिए और आपका परफॉर्मेंस उस लेवल का होना चाहिए। इंटरव्यूज़ इनके काफ़ी स्मूथ होते हैं, ग्रिल किया जाता है बट एक लेवल तक ही। एंड uh, क्योंकि आप ये clinical research Industry है तो इसमें आप एक्सपीरियंस से ज़्यादा सीखोगे, और मोस्ट प्रॉब्ली सभी कंपनी जो इस रोल पे हायर करती हैं कहीं ना कहीं कुछ मंथ्स का training देती हैं, उसके बाद ही आपको प्रोजेक्ट पे डालती हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में शायद मैंने कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन दी होगी, एंड uh, कुछ रह गई हो तो आप मुझसे कमेंट्स में ज़रूर पूछ लेना, आगे की वीडियो में उसके ऊपर डिस्कशन कर लेंगे। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।